एंटी नार्कोटिक्स सेल की टीम ने नशीला पदार्थ रखने का आरोपी किया गिरफ्तार। तीन किलो 500 ग्राम डोडा चूरापोस्त बरामद कर सप्लाई करने के दो आरोपी भी किए गिरफ्तार। एंटी नार्कोटिक्स सेल की टीम ने नशीला पदार्थ रखने के आरोप में कमलजीत पुत्र मामराज वासी रावा जिला कुरुक्षेत्र को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से तीन किलो 500 ग्राम डोडा चूरापोस्त बरामद करने में सफलता हासिल की है। पुलिस की टीम ने नशीला पदार्थ सप्लाई करने के आरोपी खुशी राम पुत्र बचना राम व बलवान सिंह पुत्र जोगिंदर सिंह वासी बिजड़पुर इस्माइलाबाद जिला कुरुक्षेत्र को भी गिरफ्तार कर लिया है। यह जानकारी देते हुए जिला पुलिस प्रवक्ता ने शनिवार दोपहर को मीडिया को बताया कि तीन मई को एंटी नार्कोटिक्स सेल के उप निरीक्षक महेंद्र सिंह, सहायक उप निरीक्षक अशोक कुमार, धर्मवीर सिंह, हेड कांस्टेबल प्रदीप कुमार, पवन कुमार व गाड़ी चालक मुख्य सिपाही विनोद कुमार की टीम अपराध तलाश के संबंध में लाडवा चौक शाहबाद के पास मौजूद थी। पुलिस टीम को गुप्त सूचना मिली कि कंवलजीत पुत्र मामराज वासी रावा डोडा चूरापोस्त बेचने का काम करता है, जो कि आज भी अपनी स्कूटी पर शाहबाद व आसपास के गांव में डोडा चूरापोस्त बेचने के लिए जाएगा। यदि उसे काबू करके उसकी तलाशी ली जाए तो उसके पास से काफी मात्रा में डोडा चूरापोस्त बरामद हो सकता है। पुलिस की टीम ने शाहबाद झांसा रोड पर मदनपुर पटाखा गोदाम के पास नाकाबंदी करके चेकिंग करनी शुरू कर दी। मौके पर राजपत्रित अधिकारी पूनम देवी, रिवेन्यू तहसीलदार शाहबाद को भी बुलाया गया। थोड़ी देर के बाद पुलिस की टीम को बीबीपुर शाहबाद की तरफ से एक स्कूटी पर व्यक्ति आता हुआ दिखाई दिया, जिसको पुलिस की टीम ने काबू कर जब उसका नाम पता पूछा तो उसने अपना नाम कंवलजीत पुत्र मामराज वासी रावा जिला कुरुक्षेत्र बताया। पुलिस की टीम द्वारा राजपत्रित अधिकारी के सामने कंवलजीत की तलाशी लेने पर उसके कब्जे से तीन किलो 500 ग्राम डोडा चूरापोस्त बरामद हुआ। आरोपी के खिलाफ थाना शाहबाद में नशीली वस्तु अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर एंटी नार्कोटिक्स सेल के सहायक उप निरीक्षक सुखबीर सिंह ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की टीम ने आगामी तफ्तीश करते हुए एंटी नार्कोटिक्स सेल के सहायक उप निरीक्षक सुखबीर सिंह ने नशीला पदार्थ सप्लाई करने के आरोपी खुशी राम पुत्र बचना राम व बलवान सिंह पुत्र जोगिंदर सिंह वासी बिजड़पुर इस्माइलाबाद जिला कुरुक्षेत्र को गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों को आज अदालत में पेश किया गया है।